दोस्तों आज मैं आपको दिखाऊंगा कैसे photoshop में पासपोर्ट साइज इमेज क्रिएट करते हैं। ओके, तो पासपोर्ट साइज इमेज कैसे क्रिएट करते हैं, उसे कैसे A4 पेपर में प्लेस करते हैं और उसे कैसे फाइनली प्रिंट आउट करते हैं, टोटल जो एंटायर प्रोसेस है A to Z मैं आपको आज दिखाऊंगा। तो मेरा नाम सौतम और आप देख रहे हैं soutamfc। तो चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए ये photoshop का इंटरफेस। तो पहले हम लोगों को जो फ़ोटो, passport photo बनाना चाहता हूँ उसको ओपन करना है। तो ओपन में जाऊँगा, ओके, और मान लीजिए ये वाला फ़ोटो इसको ओपन करूँगा। ओके, तो अभी इसका ऊपर काम करना है। तो फर्स्ट हमारा जो काम है, हम लोगों को फोकस करना है फेस को थोड़ा सा smoothing करना है। एज पर कस्टमर, एज पर आपका क्लाइंट अगर चाहते तो, तो ज़्यादा से ज़्यादा क्लाइंट फेस को थोड़ा सा स्मूथ ही चाहते हैं, सभी चाहते हैं उसको अच्छे देखे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोगों को जो करना है फेस का ऊपर थोड़ा सा काम करना है। तो इसका कॉपी बना लेता हूँ कंट्रोल जे प्रेस करके। ओके, अभी फ़ोटो को जूम कर लेता हूँ। ओके, अभी फ़ोटो को गौर से देखे, पहले जो छोटा मोटा स्पॉट है इसको फिक्स करूँगा। ओके, तो हीलिंग टूल चूज़ करूँगा, स्पॉट हीलिंग ब्रश। ओके, अभी इसको फिक्स कर सकते हैं ऐसे करके। ओके, ऐसे छोटा मोटा जो काम है इसे फिक्स करेंगे। ओके ओके, उसके बाद हमारा जो काम है इसको थोड़ा सा smoothing करना है। तो आप <laughs> स्किन रिटचिंग कर सकते हैं, लेकिन उतना टाइम आपके पास नहीं है स्किन रिटचिंग करने का। तो इजीएस्ट प्रोसेस जो होगा और एक्यूरेट भी होगा, प्रोफेशनली होगा, अच्छा होगा, तो वो मैं आपको आज बताऊंगा। ओके, तो सिंपली क्या करेंगे, इसका दो कॉपी बनाएंगे, control J control J. Okay, और टॉप वाला जो कॉपी है उसको इन्वर्ट कर देंगे कंट्रोल आई प्रेस करके। ओके, और इसका ब्लेंडिंग मोड को नॉर्मल से विविड लाइट चूज़ करेंगे। ओके, अभी फिल्टर में जाएंगे, आधार हाई पास, और हाई पास वैल्यू अब धीरे धीरे इंक्रीज करेंगे। जब ये जस्ट जिस पॉइंट में ये टेक्सचर पूरा चला जा, जाना शुरू हो जाएगा तो उस पॉइंट में इसे छोड़ देंगे। तो धीरे धीरे इंक्रीज करेंगे। ओके, मेरे हिसाब से टेन स्टैंडर्ड है। ओके, अभी ओके कर देंगे। अभी क्या करेंगे, फिल्टर में जाएंगे, ब्लर, गॉसियन ब्लर। ओके, और ब्लैंड अमाउंट एकदम शुरू से धीरे धीरे इंक्रीज करेंगे। जिस पोजीशन में आपको, जिस पॉइंट में आपको लगेगा जस्ट टेक्सचर दिखाई देना शुरू होगा, उस पॉइंट में आप छोड़ देंगे। ओके, मेरा हिसाब से मेरे हिसाब से 1.5 इज़ ओके। ओके, अभी ओके कर देंगे। और थोड़ा सा आप काम कर सकते हैं 1.2। ओके, अभी ओके कर देंगे। ओके, अभी जस्ट इसका ऊपर एक नेगेटिव मास्क क्रिएट करेंगे, तो ऑल्ट प्रेस करके इसका ऊपर क्लिक करेंगे मास्क बटन के ऊपर। ओके, ऑल्ट प्रेस करके मास्क बटन के ऊपर क्लिक करेंगे। ओके, तो देखिए नेगेटिव मास्क क्रिएट हो चुका है। अभी ब्रश चूज करेंगे, फोरग्राउंड कलर वाइट लेंगे और फ्लो हंड्रेड परसेंट और थोड़ा सा कम भी रख सकते हैं, लेकिन ज़्यादा टाइम लग जाएगा। अभी पेंट कर देंगे। ओके, एकदम जो एक्सट्रीम एजेस है, एजेस में आप टच नहीं करेंगे, नहीं तो इमेज बिगड़ सकता है, देखने में और लगेगा। ओके, ऐसे करके आप पेंट कर देंगे। ओके, एजेस में थोड़ा सा फ्लो कम करके आप कर सकते हैं अगर आपको करना ही है। ओके, ठीक है, अभी आप बिफोर आफ्टर देख सकते हैं। ये देखिए पहले ऐसे था और अभी ऐसा है। ओके, अभी आप थोड़ा सा कम कर सकते हैं, थोड़ा सा आप हल्का सा डॉज बर्न कर सकते हैं। जस्ट एक एम्प्टी लेयर क्रिएट करेंगे और इसका ब्लेंडिंग मोड को सॉफ्ट लाइट चूज़ करेंगे और जिधर जिधर आपको डॉज बर्न करना है कर सकते हैं। जस्ट ब्रश चूज़ करेंगे, डॉज करने के लिए फोरग्राउंड कलर वाइट लेंगे और बर्न करने के लिए फोरग्राउंड कलर ब्लैक लेंगे और फ्लो एकदम कम, मान लीजिए टू परसेंट। ओके, अभी जस्ट जिधर जिधर आपको लग रहा है, मान लीजिए इस जगह डॉज करना है तो सिंपली पेंट कर दूंगा। ओके, ऐसे करके आप कर सकते हैं। ये जगह थोड़ा सा बंद करना है, एक्सप्रेस करके फोरग्राउंड कलर ब्लैक लेंगे और बंद कर देंगे। ओके, ऐसे करके आप इसे एडजस्ट कर सकते हैं अगर आपके पास टाइम है तो।
ओके, तो अभी आप बिफोर आफ्टर देख सकते हैं, ठीक है। पूरा सबको सबको एक ग्रुप में ले लेता हूँ, ओके, मर्ज कर लेता हूँ। ओके, अभी देखिए बिफोर आफ्टर, ये देखिए पहले ऐसे था और अभी ऐसा है, पहले ऐसे था और अभी ऐसा है। अभी हम लोगों को जो फोकस करना है background के ऊपर। अगर आप चाहते हैं background को कलर चेंज करना तो सिंपली ये भी बहुत ही सिंपल है, जस्ट इसका एक कॉपी बनाएंगे, ओके, और इसका नीचे आप कोई भी कलर ले सकते हैं, एम्प्टी लेयर क्रिएट करेंगे और शिफ्ट प्रेस करके बैक पेज प्रेस करेंगे, कलर चूज करेंगे, मान लीजिए ब्लू वाला कलर, ओके कर देंगे। ओके, अभी जस्ट सिलेक्ट सब्जेक्ट, ओके, और ऑल प्रेस करके मास्क क्रिएट करेंगे। ओके, अभी जस्ट मास्क को इन्वर्ट कर देंगे कंट्रोल आई प्रेस करके। ओके, अभी देखिए background ब्लू हो चुका है। ओके, तो इस प्रोसेस में आप कर सकते, नहीं तो अगर, अगर आप चाहते ये, ये जो background है वाइट ही रखना चाहते हैं तो जस्ट आपको ये wrinkles को फिक्स करना है। तो wrinkles को कैसे फिक्स करेंगे वो भी बहुत ही आसान है। जस्ट पहले आपको सब्जेक्ट को सिलेक्ट करना है, सिलेक्ट सब्जेक्ट, ओके, उसके बाद सिलेक्ट एंड मास्क, ओके। अगर आपको थोड़ा थोड़ा सा रिफाइन करना है तो कर सकते हैं, रिफाइन एज टूल चूज़ करेंगे, ओके, इसको जूम करेंगे, मान लीजिए ये जगह रिफाइन करना है तो सिंपली आप ऐसे करके रिफाइन कर सकते हैं। ओके, ऐसे करके आप रिफाइन कर सकते हैं। और लास्ट में आपको एक चीज़ ध्यान रखना होगा, डीकॉन्टामिनेट कलर्स, इसको टिक करना होगा। ओके, और ओके कर देना है। ओके, अभी जस्ट इसको सिलेक्ट करना है, ये जो मास्क है कंट्रोल प्रेस करके इसका ऊपर क्लिक करना है। ये देखिए पूरा सिलेक्शन आ गया। अभी ये जो सिलेक्ट है, सिलेक्टेड एरिया है, इस सिलेक्टेड एरिया में पूरा के पूरा सिलेक्शन को ऐड करना है। तो सिंपली लेसो टूल चूज करेंगे, शिफ्ट प्रेस करेंगे और ऐसे करके इसको पूरा को सिलेक्शन में ऐड करेंगे। ओके, देखिए पूरा सिलेक्शन हो गया। अभी थोड़ा सा सिलेक्शन को एक्सपेंड करना है तो सिलेक्ट में जाएंगे, मॉडिफाई, एक्सपेंड और 20 पिक्सल्स आप रख सकते हैं as per your choice, as per your need. Okay, 25 भी रख सकते हैं, 25। अभी ओके कर देंगे। ओके, अभी नीचे वाला लेयर को सिलेक्ट करेंगे और ऊपर वाला को ऑफ करेंगे। ओके, अभी सी प्रेस करके बैक पेज प्रेस करेंगे। ओके, और इधर से कंटेंट अवेयर को चूज़ करेंगे। ओके, बाकी सेटिंग्स जैसे है वैसे रखेंगे, ओके कर देंगे। ओके, ठीक है, अभी थोड़ा सा इसको फिक्स करना है, पैच टूल चूज़ करेंगे, इसको ऐसे करके फिक्स कर देंगे। ओके, अभी ऊपर वाला लेयर को ऑन कर देंगे और उसके नीचे ये वाला लेयर को इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे और convert to smart object, smart object में कन्वर्ट करेंगे। ओके, अभी इसको ब्लर करेंगे as per your need. Okay, blur, Gaussian blur. Okay, blur amount अब धीरे धीरे इंक्रीज करेंगे, जब ये wrinkles चला जाएगा तब आप छोड़ सकते हैं। ठीक है, मान लीजिए 200 पिक्सल एकदम बेटर। ओके, अभी देखिए ये जो background एकदम ठीक ठाक हो गया। ठीक है, अभी सबको मर्ज कर देता हूँ। अभी देखिए, ये देखिए पहले ऐसे था और अभी ऐसा है, पहले ऐसे था और अभी ऐसा है। अभी आप चाहे तो इसका ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट एडजस्ट कर सकते हैं। जस्ट आप curve चूज करेंगे, curve को थोड़ा सा इंक्रीज करेंगे, मिड को, ओके, और थोड़ा सा इसमें कॉन्ट्रास्ट ऐड करेंगे, थोड़ा सा। ओके, अभी देखिए पूरा इमेज, ये देखिए पहले ऐसे था और अभी ऐसे है। ओके, तो अभी फ्लैटन इमेज कर दूंगा। ओके, फ्लैटन इमेज। अभी इसको क्रॉप करूंगा पासपोर्ट साइज के हिसाब से, तो क्रॉप टूल चूज़ करूंगा और इधर जो ऑप्शन है इधर से width into height into resolution, W into H into resolution, इसको चूज़ करेंगे और इधर 3.5 मतलब जो इसका जो विड्थ है 3.5 और हाइट 4.5 cm, okay, centimetre. Okay, और रेजुलेशन 300 पिक्सल पर इंच रखेंगे। ओके, अभी इसको क्रॉप करेंगे, इमेज को एडजस्ट करेंगे, इमेज को ऐसे करके एडजस्ट करेंगे। ओके, अभी एंटर कर देंगे, कंट्रोल जीरो प्रेस करके सेट किया है। ओके, अभी एकदम ठीक ठाक परफेक्ट लग रहा है। अभी इसको फ्लैटन इमेज कर देंगे। ओके, फ्लैटन इमेज, और इसका एक कॉपी बनाएंगे कंट्रोल जे प्रेस करके। ओके, अभी इसका साइड में बॉर्डर ऐड करेंगे। ओके, बार बार। ओके, तो इसका ऊपर डबल क्लिक करेंगे, स्ट्रोक चूज करेंगे। ओके, और इधर 2 पिक्सल्स, ठीक है, पोजीशन इनसाइड और बाकी जैसे है वैसे रखेंगे और ओके कर देंगे। ओके, अभी कंट्रोल टी प्रेस करेंगे। ओके, और हम लोगों को ये इंश्योर करना है कि ये जो लिंक बटन है, लिंक बटन चेक है। ओके, आ, अभी विड्थ और हाइट किसी एक को 97 और 96 ऐसे परसेंटेज करना है। ओके, एंटर कर देना है। ओके, इसलिए लिंक बटन चेक किया है। अगर आप विड्थ को 97 करेंगे तो हाइट ऑटोमेटिकली 97 हो जाएगा। ओके, इसलिए ओके, अभी एकदम सबको फ्लैटन इमेज कर देना है। ओके, फ्लैटन इमेज, तो हमारा इमेज passport size image एकदम रेडी हो चुका है। ओके, अभी इसे A4 पेपर में प्लेस करना है, तो एक कंट्रोल एन प्रेस करेंगे न्यू डॉक्यूमेंट के लिए। ओके, अभी इधर बहुत सारे ऑप्शन है, इनमें से प्रिंट में जाएंगे। ओके, इधर देखिए बाय डिफ़ॉल्ट बहुत सारे साइज है, letter size, legal size, tabloid size, A4, A6, A5। ज़्यादा से ज़्यादा A4 यूज़ होता है तो मैं A4 चूज़ करूँगा। ओके, अगर आप A5 आपको लग रहा है तो आप A5 भी यूज़ कर सकते हैं, कोई भी यूज़ कर सकते हैं। मैं ज़्यादा से ज़्यादा A4 यूज़ होता है इसलिए मैं A4 चूज़ किया है। अभी क्रिएट में क्लिक करूँगा। ओके, देखिए नया जो A4 paper, A4 document create हो चुका है। अभी जस्ट इसको ड्रैग करके इसके ऊपर ड्रॉप कर देंगे। ओके, अभी इसको सेट करेंगे, पोजीशन सेट करेंगे। ओके, ठीक है। अभी क्या करना है, अभी कंट्रोल प्रेस करके इसका ऊपर क्लिक करना है। ओके, अभी control alt and T press करना है। ओके, अभी जस्ट शिफ्ट प्रेस करके इसको ऐसे करके मूव करना है। तो देखिए और एक कॉपी बन गया। ठीक है, अभी आपको जितना कॉपी चाहिए आप ऐसे करके क्रिएट कर सकते हैं। अभी क्या करना है, control shift alt T press करना है। ओके, ठीक है, अभी कंट्रोल ए प्रेस करना है और इसे अलाइन करना है, तो अलाइन कर सकते हैं। देखिए अलाइन हो गया। ठीक है, अभी कंट्रोल डी प्रेस करेंगे, डी सिलेक्ट करेंगे। ओके, फिर से कंट्रोल प्रेस करके इस लेयर के ऊपर क्लिक करेंगे। देखिए सब सिलेक्ट हो गया। अभी control alt and T press करेंगे। ओके, और इसे शिफ्ट प्रेस करके ऐसे करके नीचे मूव करेंगे। ओके, एंटर कर देंगे। अभी control shift alt T press करेंगे। ओके, ठीक है। अभी कंट्रोल डी प्रेस करेंगे, डिसलेक्ट करेंगे, अभी पूरा इमेज को फ्लैटन कर देंगे। ओके, अभी देखिए हमारा पेज भी सेटअप, पेज सेटअप भी रेडी हो गया है। अभी आप चाहे तो इसे सेव कर सकते हैं जेपीजी में। फाइल में जाएंगे, सेव अ कॉपी, अभी लोकेशन से चूज़ करेंगे, मान लीजिए डेस्कटॉप। अभी इधर आप कोई भी नाम दीजिए, ठीक है, एक्स वाई जेड, देन आप सेव कर सकते हैं। ओके, और नहीं तो आप डायरेक्ट भी प्रिंट कर सकते हैं। कंट्रोल पी प्रेस करेंगे, प्रिंट। ओके, अभी जो प्रिंटर आपका है इधर आ जाएगा, उधर आप प्रिंटर, आपका प्रिंटर चूज़ करेंगे और जस्ट प्रिंट कर देंगे। ओके, तो यही था आज का entire process passport photo create करने का। तो ये बहुत ही सिंपल है, आ, बहुत ही इजी है। आई होप कि ये ट्यूटोरियल आपको अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा होगा तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए, और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं जब इस तरह का एडिटिंग रिलेटेड और फोटोग्राफिक रिलेटेड वीडियो लाऊंगा पहले ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और आप देख सकते हैं। तो ठीक है, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टाटा।